Hello my dear students, welcome back to your max class grade 2. So students, as you know, currently we are doing chapter number 6 money, right? So today we are going to begin explanation part 3 of chapter number 6 money. So, आज हम सीखेंगे, adding and subtracting rupees and paise. आज हम rupees and paise को add and subtract कैसे करते हैं न, वो सीखेंगे, okay? क्या सीखेंगे, addition and subtraction rupees and paise में कैसे करते हैं? So, यहां क्या लिखा हुआ है students? We add and subtract money as we add and subtract numbers. आपको simple addition तो आता है, right? So, हमें money में भी वैसे ही addition and subtraction करना होते हैं, कुछ new नहीं हैं. जैसे हम normally addition and subtraction करते हैं वैसे ही हमें money में भी addition and subtraction करना हैं. So, यहां हम कुछ example सीखेंगे. So, example one है, add rupees 25, point 50 पैसे. हमने सीखा था ना, हम point use करते हैं, rupees and paise को अलग-अलग करने के लिए. So, यहां कितने rupees है? 25 and paise कितने? 50. अभी हमें उसमें add क्या करना है, rupees 5, okay, point 00 पैसे हैं, means 5 rupees. So, अभी हम क्या करेंगे? हम एक column बना देंगे, rupees का. आप देख रहे हो ना, rupees की symbol and paise के लिए भी p use की है, symbol. फिर हम उसमें, rupees में rupees लिख देंगे, जैसे 25, point 50 पैसे में 25 rupees हैं, 50 पैसे हैं, right? And next देखो, plus क्या करेंगे? 5 rupees and 00 पैसे, 0 पैसे means 5 rupees. Okay, पैसे में कुछ नहीं है, तो हमने 00 लगा दिया. अब हमें addition करने हैं, addition कैसे करेंगे हम? जैसे हम normally sums में addition करते हैं, पीछे से start करते हैं, वैसे ही अभी हम पैसे से start करेंगे. पैसे में सबसे last में 0 plus 0, 0 plus 0 क्या होता है? 0, फिर 5 plus 0, 5 plus 0 क्या होता है? किसी भी नंबर में 0 add करो, answer same का same 5. then रुपीज में आजाओ, रुपीज में भी पीछे से start करेंगे, 5 plus 5 है पीछे, 5 plus 5 क्या होता है? 5 plus 5 होता है 10, 10 का 0 हम 5 के नीचे लिख देंगे, and 1 हम 2 में कैरी कर देंगे, अभी 2 plus 1, 3, so 25 रुपीज 50 पैसे, प्लस 5 रुपीज होता है, 30 रुपीज 50 पैसे. Students, money में addition या suppression दोनों करते हुए हमें एट चीज ध्यान रखनी है, हमें हमारा some always पैसे से start करना है, हमें पहले पैसे को solve करना है, फिर रुपीज पे आना है, ओके? Now students, अभी हम next example, suppression का देखेंगे, example 1 में हमने addition सीखा, कि हमने सीखा हमें रुपीज एन पैसे को add कैसे करना होता है, अभी हम सीखेंगे हमें रुपीज एन पैसे में suppression कैसे करना होता है, ओके? So यह question क्या है? सप्रेक्ट रुपीज 10.50 पैसे, from रुपीज 25.50 पैसे, हमें क्या करना है? सप्रेक्शन करना है, क्या question है? सप्रेक्ट रुपीज 10.50 पैसे, from रुपीज 25.50 पैसे, So question में जब भी from हो हमें पीछे वाले नमबर में से आगे वाला नमबर माइनस करना है Means हमें रुपीज 25.50 पैसे में से रुपीज 10.50 पैसे माइनस करना है बड़े नमबर में से छोटा नमबर 25.50 पैसे में से हमें रुपीज 10.50 पैसे माइनस करना है तो हम बहुले औले कॉलम बना देंगे रुपीज and पैसे की sayna उसमें लगाएंगे तो अब भी हमें क्या माइनस करना है रुपीज 25 पैसे कितने है 50 उसमें से हमें क्या माइनस करना है रुपी discipline 10 पैसे तो हम subtraction भी वैसे ही करेंगे जैसे हम Normally sums करते हैं, subtraction के हम पैसे से start करेंगे पैसे में सबसे पीछी क्या है? 0-0 0-0 होता है? 0 Then है 5-5 5-5 क्या होता है? 0 Then rupees में आजो rupees में भी हम पीछे से start करेंगे So पीछे है 5-0 किसी भी नंबर में से 0- करो, answer same का same 5-0 होता है 5 Then है 2-1 2-1 क्या होता है? 1 Easy, so अभी हमारे पास answer क्या है? rupees 15, okay students पैसे में 0 है So हम क्या बोलेंगे? rupees 15, okay So 25.50 means rupees 25.50 पैसे में से हमने जब rupees 10.50 पैसे minus किये तो हमारा answer आया rupees 15, okay So आज हमने explanation part complete कर दिया आपको घर पे ये अच्छे से study करना है So thank you भ्वाव कर दो